Hello and welcome my dear soul family, कैसे हैं आप सब आशा करती हों आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपने परिवार के साथ शुरक्षत होंगे आज की रीडिंग होगी थोड़ी सी खास और हटके क्योंकि आज की रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके दोनों के सेपरेशन का कारण कौन था कौन था वो जिसने आप दोनों के रिष्टे में जहर घोला और जिस वज़े से आज आप दोनों अलग हो गए है होने वाली है रीडिंग बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग सबसे पहले हम इंजल्स का शुक्रियादा करेंगे डिवाइन इंजल्स को हमेशे थैंक यू बोलेंगे और उनकी ब्लेसिंग्स के लिए ग्रेटफुल रहेंगे आईए शुरू करते हैं आज की रीडिंग ओके पहला कार आगया है डेवल कार्ड ये तो बहुत अलगसी बात है समझ रहे हैं आप डेवल कार्ड के आने का क्या मतलब है वो भी पहला ही कार्ड जरूर इस रिष्टे में कोई तीसरा इंवाल्ड है जिसकी वज़े से आप दोनों के सेपरेशन हो गया है ठीक है जानते हैं डून निकालते हैं कौन है मुझरिब Ace of Cups बहुत ही जादा Emotions थे आप दोनों के बीच में ऐसा नहीं था कि रिष्टा जो है लस्ट पर टिका हुआ था ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं था एक मिनिट अपने परसन का नाम लित रहिए अपने परसन का नाम लित रहिए जज्मिंट नाइट अवांट्स एक काड़ और देंगी Angels हमें गाइड करिए ओके Four of Pentacles देख लीजी यह है आपका spread और इससे बहुत सारे चीज़े जो हैं clear हो रहे हैं देखिए यह बात तो साफ हो गई reading के starting में कि इस रिष्टे में कोई और जो है तीसरे पार्टी की दखल अंदाजी तो surely है और मुझे ऐसा लगता है यह दखल अंदाजी का जो रास्ता है वो वो उनको दिया गया है ठीक है ऐसा नहीं लग रहा है कि वो जबरदिस्टी आएं है नहीं देखिए अगर आपसे कोई नया इनसान मिलता है उसके सामने अगर आप अपनी परसनल लाइफ को बार बार डिसकस करेंगे ठीक है बार बार सबको बताएंगे तो फिर देखिए ना चाते भी वो आपको एडवाइस देंगे और अगर रोज आप अपनी कमिया या फिर अपने रिष्टे की जितनी भी अंदर की बात है दूसरों को बताते रहेंगे न तो कहीं न कहीं वो भी अपनी नाक उसमें गुसाते हैं टांग उसमें अडाते हैं तो ठीक यही हुआ है आपके रिष्टे में मुझे असे लगता है कि आपका रिष्टा बहुत अची तरीकी से चल रहा था आप दोनों एक दूसरे को बहुत अची तरीकी से समझते थे अपस में दोनों ही बहुत ज़्यादा खुश रहते थे अपस में आप mentally connected थे emotionally connected थे एक दोनों के लिए एक दूसरे में मतलब spark भी था और मुझे ऐसे लग रहा है कभी-कभी आप physically भी बहुत ज़्यादा fulfilled थे और satisfied थे प्लीज अगर ऐसा है तो मुझे comment section में जरूर बताईएगा इस वीडियो को like करके जरूर जाएगा लेकिन हुआ कि जब भी आप दोनों के वीच में बाचीत बिगड़ती थी मुझे ऐसा लगता है ये person जो है ये जाकर किसी अपने close friend से discuss जरूर करते थे close friend हो गया फिर उनके घर पे कोई तीसरा person हो गया कोई नया कोई आप दोनों के अलावा आप दोनों के बारे में जानता होता था कि आप दोनों की इस वक्त लडाई हो गई है चाहे वो reason कितना भी छोटा हो चाहे वो reason कितना भी बड़ा हो यहां पे मैं देख रही हूँ आपके person की एक आदत थी वो कोई भी बात अपने तक नहीं रखते थे वो क्या करते थे अपने दोस्तों के साथ या किसी third party के साथ जिसको आप अच्छी तरही किसे जानते होगे उनके साथ जाके share करते थे अब उससे क्या होता था आपकी image है न उसका असर बहुत जादा पड़ता था हर बात बता देना और ये बताना कि यार मेरा बहुत दिमाग खराब हो रहा है रोज लड़ाई होती है ये वो लेकिन आपके अंदर मैं opposite quality देख रही हूँ मुझे यससे लगता है कि जब भी आप दोनों के बीच में कोई unburn या बहस हो जाती थी तो आप उसको लड़ाई की तरह नहीं लेते थे आप गुसा होते थे लेकिन आपको ऐसे लगता था कि मीरा ही रिष्टा है मीरे ही person है मुझे दूसरों से क्यों बतानी है आपके मिन में ये सारी चीज़े चलती थी दूसरों से बता के क्या करना है ये चीज़ बिलकुल भी सही नहीं है किसी और को अपनी बाते बताना मेरे ही person है अगर उन्होंने क्या हो गए हम दूनों की लड़ाई होगी आज लड़ाई होगी कल ठीक हो जाया और जहां प्यार होता है वहां लड़ाई तो होती है ये आपकी understanding क्या रही है लेकिन यहां पे मुझे ऐसा लग रहा है कि जब आप तोनों की लड़ाई हो जाती थी ना तो ऐसा नहीं होता था कि दोनों में से किसी को फरक नहीं पड़ता था नहीं emotionally आप आपकी दिल में ना कुछ भारी भारी लगता था हमेशा बहुत भारी भारी तो ऐसा है कि आपको ना बिल्कुल मन नहीं लगता था अगर आप जॉब पे जा रहे थे अगर आप पढ़ाई कर रहे थे उस समय तो आपको हमेशा heavy heavy लगता था ऐसा लगता था कि बस कॉलर खीच के एक दम यह तो किसी ले लूँ या फिर गले से लगा लूँ उससे भी गुस्तर शांत हो जाएगा आपकी यह तरीके थे आप ऐसा ही चा रहे होते थे हमेशा लेकिन यह परसना मतलब कुछ अलग तरीके से बहेव करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं दूसरों को जाके बूलना उनके सामने डिसकस करना एक से बात दूसरे के पास दूसरे से तीसरे के बात जितने ज़्याद लोग यहाँ पर involved होते गए तो वहाँ पर judgment भी तगड़ी होती गई देख लीजिए यह बात कुछ भी नहीं होती थी लेकिन जितने लोगों के पास यह बात जाती गई उतने लोगों के पास यह बात फैलती गई तो उतने लोग अपनी advice देने लग गए तो होता इससे क्या था disadvantage यही हो रहा था इससे कि जितने लोग उतनी बाते, उतने मूं, उतनी बाते तो हो ये रहा था कि आपकी न कहीं न कहीं अगर छोटी मुटी भी लड़ाई हो जाती थी आपके person के मन में तो उन लोगों ने पहले से ही जहर घोल दिया था क्योंकि आपके person ही थे जो अपनी बाते दूसरों को बताया करते थे जिससे लोगों को आप दोनों की जो कमजोर करी है वो पता चल जाती थी तो वो वहीं बेवार करते थे और आपके person को किसी ना किसी तरीकी से बढ़काया जाता था तो इसका नुकसान यही हुआ धीरे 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 करके आप दोनों के बेच में बाते डिसकस होना भी बंद होने लग गई क्योंकि देखिए जब आप किसी से कोई चीज डिसकस करेंगे और आप हमेशे देखेंगे या तो वो लड़ रहे हैं या वो चुड रहे हैं या वो जखड रहे हैं इरिटेट हो रहे हैं तो आप भी बोलना बंद कर देंगे क्योंकि आपके लिए मैटर करता है आपका रिष्टा आपके लिए मैटर करता है कि मेरे परसन हमेशा खुश रहने चाहिए मेरे परसन को जो चीज नहीं पसंद तो मैं वो चीज क्यों करूं कितनी भी वो आपसे लड़ाई कर ले आप कभी भी अपनी बात दूसरों को नही involve करते थे नहीं बताते थे आपको पता था आपस की बात है हम दोनों आज लड़ाई हो कि कल solve हो जाए यह फिर वही प्यार ब्यार होगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा मुझे ऐसा क्यों लगता है हो सकता है जादा लोगों से resonate ना करे आपके परसना मतलब वैसे तो कभी ऐसे कोई forcefully नहीं लेकिन इनके group का असर है यह जिनको भी बाते बताया करते थे इनके according किसी रिष्टे में physical होना बहुत जादा जरूरी था पता नहीं आपसे resonate करेगा कि नहीं क्योंकि general reading है अगर ऐसा है तो please comment section में मुझे जरूर बतायेगा तो ये ना आपको force तो नहीं करते थे लेकिन मैं देख रही हूँ convince करने के कोशिश करते थे कि हमें physical होना चाहिए हमें काफी time हो गया है अपने रिष्टे को next level तक लेके जाना चाहिए हम दोनों की शादी तो हम करने ही वाले हैं तो इससे क्या फरक पड़ता है और इससे रिष्टा जो है strong होता है और करीब आते हैं तो आपको convince करने के कोशिश करते थे आप में से बहुत सारे जो लोग है वो कहते थे कि नहीं avoid करते थे कि नहीं सही time आने पर क्योई आपको कहीं न कहीं भनक लग जाती थी कि ये इसलिए नहीं कहा रहा है अगर जो चीज होनी है वो तो naturally हो जाएगी लेकिन ऐसा लग रहा था कि कि किसी के influence में आके कहा रहा है या फिर किसी को देखते थे अगर इनके group में कोई discuss करा है कि हमने तो आज ये कि हम तो physical हो था आपके person भी इस तरीके से मतलब करना चाते थे ताकि वो भी बोल सके लोगों के सामने और फिर उनको भी उस चीज में interest आने लगा था या फिर हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग जो हैं अपने partner के साथ intimate हो चुके हैं physical हो चुके हैं और वैसी बाते भी आपके person मतलब detail में नहीं लेकिन उनको ये बात बोला करते थे कि हाँ वो physical हो चुके हैं आपके रिष्टे में ये सारे चीज़े हो चुकी हैं तो जादा तर बाते जो हैं अगर out करने के कारण जो है यहाँ पर देख रहे हो एक तरीके साब के person के ना बेडिया चड़ गई थी मतलब उनको एक लटसी लग गई थी हर चीज दूसरों को बतानी है हर चीज दूसरों के सामने discuss करनी है जिससे हुआ क्या की लोग ना devil बन गया आपके रिष्टे में और कहीं ना कहीं आपके जो fiery passion energy जो है वो धीरे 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 फेड होती गई और आपके रिष्टे में सिर्फ लड़ाई जगड़ा और सबसे ज़ादा मुझे यहाँ पे लग रहा misunderstanding तो ऐसे ही धीरे धीरे दीरे दीरे करके जहर गोला गया है बहुतों के cases में तो ऐसा लग रहा है जब उनके घर पे पता चल गई तो उनके घर के family members ने हो सकता है relative हो चाचा चाची भाई या उनके खुद के parents है कोई बड़े बज़र्ग जो है उसमें खुद शामिल हो गए और वो ही आपके person को आपके खिलाब भड़काने लग गए हो सकता है उनके खुद के parents हो कि देखिए वो सही नहीं है तुमारे लिए वो तो ऐसे ही फसादते हैं नहीं हमारी क्या इज़त रह जाएगी ये ऐसे करके आपके person को इतना जदा कमजोर बना दिया गया इस रिष्टे के टूटने के कारण आपकी हालत ऐसी हो गई जो किसी को ना बता सकते थे ना किसी से डिसकस करते थे अंदर ही अंदर आपको पता लग रहा था आपके person को आपको save करने को मन करता था लेकिन वहागी एक ना सुनते थे यहाँ पर night of wands आ गया है इसी दोरान क्या होने लगा कि वो आपके लावा दूसरों को भी explore करने लग गया जी हाँ अपने group के उसमें आके बहकावे में आके दूसरों में भी आपको ढूढने लग गया एक तरीके से आपको ना ढूढके उनको ना बाकी लड़कों में या बाकी लड़कों में perfection देखने लग गया कि इतना ना सादा मतलब किच किच करने वाले नहीं होने चीज़े लडाई होती रहती रोज रोज जबकि वो यह नहीं समझ पा रहे थे कहीं ना कहीं उनका जो group है या फिर जिनके साथ वो रह रहे हैं जिस company में वो रह रहे हैं जो third party है वो ही एक major reason है आप दोने के बीच में जगड़ा होने का या फिर अनबन होने का वो चीज़ वो समझ नहीं रहे थे तो comment section में जरूर बताईएगा तो वो उसको use भी कर रहे थे और आप दोनों को अलग करने के भी कोशिश कर रहे थे क्योंकि उनकी नजर में भी जिससे आपके person बताते थे ना आपके बारे में एक negative सी image बन गई थे तो वो आपको भी गलत तरीके से देखने लगे थे एक चीज़ और एक brand new reading जो है upload हो गई है timeless current feelings के उपपर जरूर से जाके इस reading के बाद देखिएगा और हाँ आज attendance लगा के जाएगा कि किस किस से video resonate हुई एक चीज़ और बता कि जरूर जाएगा जो reading description box में दीगा है जो link है वो कौन कौन जाके देखते हैं और वो reading आपसे कितनी resonate करती है वीडियो अच्छी लग रही हो तो like करके भी जरूर जाएगा अगर आप मुझसे प्यार करते हैं तो ही कोई जबरदस्ती नहीं है दूसरा यह जिस से ने दूनों का separation हुआ मुझे ऐसा लगता है कि आप इतने ज़्यादा strong थे उस समय भी आप किसी से भी discuss नहीं कर रहे थे जी हाँ उस समय भी किसी से discuss नहीं कर रहे थे अकेले ही अंदर से इतने ज़्यादा suffocate कर रहे थे ऐसा लग रहा था ना सब के सामने रो सकते है ना कुछ लेकिन आप कभी भी उनकी जगा किसी और को नहीं दे सकते थे क्योंकि आपने सचा प्यार किया था और आपने अपने प्यार को अपनी आँखों के सामने ही बदलते देखा आपके लिए सबसे ज़्यादा shocking दर्दनाग और आपको असे लग रहा था कि पता नहीं क्या हो रहा है वो टाइम इतना ज़्यादा आपके लिए difficult था कि आज भी जब आपकी reading देख रहे हैं तो आपको ऐसा लगता होगा कि पता नहीं मैंने वो time कैसे गोजार लिया लेकिन वो life का सबसे ज़्यादा difficult time था आशा करती हूँ आपसे reading resonate होगी इस वीडियो को प्यार देखिए description box में जो वीडियो दे गई है link आपको मिल जाएगा नी चाही देखके जरूर जाएगा मैं मिलूंगी निक्स वीडियो में तब तक के लिए God bless you and love you all